हेलो अब्रीवन जै हिंद आज है 28 जुलाई और आज की इस वीडियो में हम 28 जुलाई से बनने वाले करंट अफर के सभी important questions को cover करने वाले हैं तो सबसे पहले हम revision करेंगे कि 27 जुलाई को हम लोगों ने कौन-कौन से important questions है जो की यह discuss कर लिये थे देखिए कल मैंने आप लगों को बताया था कि जो चाइना है यह खुद का international space station बनाने जा रहा है जिसके लिए यह जो तीन module भीजने जा रहा है इसके क्रम में यह दूसरा module भीज चुका है अभी हाली में यह अमरत एप निती आयोग ने लॉंच किया है इसके पहले यह अमरत पोर्टल भी लॉंच कर चुका है 69 senior पुरुस रास्ट्रे कबड़ी championship 2022 यह जीती है इंडियन railway ने वैश्वी कूर्जा पुरुसकार 2022 जीता कौशिक राज शेखर ने वोड़ अफ़ोन आइडिया के नए CEO अक्षा मुंद्रा बने ही और वर्ड बैंक के जो नए मुख्य अर्थिसास्त्री यह भारती मूल के इंदर मिडगिल बन गये है सकुराजिमा जुआला मुख्य इसमें बस फोट हुआ है यह जापान का एक सक्री जुआला मुख्य है अभी हाली में फ्रेंच ग्रेंट पिक से जीत ली है मैक्स वस्ट अप पर ने और अभी हाली में कारगिल विजय दिवस 26 जुलाई को मनाये गया कारगिल वार यह 1999 में हुआ था 1999 में जब प्राइम मिनस्टर अटल विहारी बाच पाई जी थे केरल के सरवोच फिल्म पुरसकार जेसी डेनियल आवोर्ट से सम्मानित किया गया है केपी कुमारन को यह सभी महतपूर्ण कुश्चन्स हम लोगों ने कल पढ़ लिये थे और आज शायद हो सकता है मेरी आवाज में कुछ चेंजेस हो कल टेलीग्राम में और यूटूब में 8-8-8 बजे क्या सबस मैंने एक कोस्ट किया था कि मेरी तब भी ठीक नहीं लग रही है जिसके कारण में 28 जुलाई का करंटर फर नहीं बना पाऊंगी लेकिन फिर उसके बाद दवाई ली मैंने दो घंटे बाद थोड़ा सा सही लगने लगा तो चाड़े 11 बजे तक मैंने आप लोगों के लिए कंटेंट प्रेपेर किया फिर लगा कि थोड़ा सही लग रहा है तो आप लोगों के भी क्लास मिस्स नहीं इसलिए वीडियो डाल देना चाहिए आज की क्लास थोड़ा सही लिए आप लोगों को लग रहा होगा तो आज मैं फैन अन करी हूँ मतलब कि आज पंखा चल रहा है और पंखा चलते चलते मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ क्योंकि पहले भी मैं बताई हूँ कि मैं हिल स्टेशन में रहती हूँ तो खेर कोई बातनी क्लास तो हो गई ना आज आप लोगों की उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है बस यह बताना चाहरी थी आवाज में दी कोई इशू होगा तो यह फैन के कारण है थोड़ा सा आप लोग मैनेज करिएगा स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला और इंपॉर्टन कोश्चन दोहजर चौबिस के बाद कौन सा जो देश है इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन इस परियोजना से हट जाएगा इस कोश्चन को आप कल वाले पहले कोश्चन से रिलेट कर पाओगे तो बहतर समझ पाओगे कि जो रशिया है यह इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से एग्जिट हो रहा है देखे यह जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है यह पांच देशों की जो स्पेस एजनसी है इनके रॉश्या के Space Agency रॉस कॉस मॉस और योडे यून्यन की एक European Space Administration का एक संगठीन है आपड के सकते हैं जिसका ये सहयोग था International Space Station को स्थापत करने में और पांच वा इसमें था Kadai Space Agency इन पांच अंतरिक्ष एजन्सियों के द्वारा International Space Station की जो स्थापन है ये की गई थी ठीक है तो आप यहां क्या देख पा रहे हो कि इसमें चाइना शामिल नहीं है मतलब कि चाइना के जो Space Agency है चाइना National Space Administration यह इसमें शामिल नहीं है इसलिए तो कल मैंने First Postion में ही आप लोगों को बता दिया था कि चाइना अब अपना खुद का अंतरिक्ष स्टेशन इस्थापित करने जा रहा है खुद के रिसर्च के काम यह अपना पर्टिकुलर यहां कर सकेगा अब यह जो International Space Station है कल मैंने बताया था यह होता क्या है प्रत्वी से लगबख 400 क्लमीटर की दूरी पर प्रत्वी के लोवर और्बिट में 400 क्लमीटर की दूरी पर इस चलता फिरता घर आप खह सकते हैं जिसमें अंतरिक्ष यात्री जाते हैं महीनों रहते हैं और अपना जो रसर्च का काम है यह करते हैं है ना तो यहां पूरी तरह की facility होती है इंसानों के रहने की तो पांच देशों के जो संगटन था इसमें रश्या में शामल था लेकिन दोहजार चौबिस के बाद रश्या इसका हिस्सा नहीं रहेगा इसका एक महत्पूर्ण कारणी दिया आप कहेंगे तो देखें जो क्रीम में इसने हिंसा कर दिये बूचा नरसंगार जैसी वाली घटना है आप लोगों को मालूम ही होगी रश्या ने यूक्रेन पर मतलब एक बूचा नामक शहर है जहां लगभग 300-400 ये म्रत यानि कि शव पाए गए थी बीसर नरसंगार यहां देखने को मिला था और इसका पू इसलिए आप कह सकते हैं कि अभी नेक्ष्ट एक दू सालों में हम पढ़ेंगे कि रश्या ने ये जो रश्या है ये इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन की जो संगी थी इससे एक्जिट हो चुका है ठीक है 1998 में ये पाँच देशों के संगठम के दुआरा बनाये गया ISSस था जो कि अब इससे एक्जिट होने जा रहा है रॉस कॉस्मोस यानि कि वही रश्या की स्पेस एजनसी अब देखो अब रश्या का स्पेस एजनसी इससे हट जाएगा तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा अब देखो आप्या से की पांच स्पेस एजनसी ने इसके स्थापन की थी तो पाचों का अपना-पना एहम रोल रहा होगा सेम वैसे ही रश्या का भी इसमे एक महतुपूर्ण योगदान रहा था तो इसका महतुपूर्ण पहले दिया आप पहेंगे कि रश्या की सपेस एजंसी यहां करती जाए खेर इससे एक्जेट होगा तो कोई न कोई ऑप्शन बाकी अंत्रिक्ष एजेंसी को इससे निकालना होगा और साइंस अंट टेक्नोलोजी का प्रश्ण है तो कल भी मैंने एक मिशन याद कर आया था तियान वेन वन जो कि चाइना का मिशन है फिर यह आप रिलेट जापान को साइंस अंट टेक्नोलोजी से आप कैसे रिलेट कर सकते हैं एक तो मैंने बता दिया कि इसकी स्पेस एजेंसी का नाम जैक्सा है डूल मोड वेहिकल लॉंच करने वाला दुनिया का पहला देश यह जापान हो जाएगा इसके लावा भारत की दिमें बात करूं त तो भारत नेक्स्ट येर तक अपना जो मंगल यान मिशन है गगन यान मिशन भी भारत एक्टिव हो चुका है जो कि अब भेजने की तैयारी में 23 शौबस तक आप काफी सारे मिशन है जो कि भारत के मतलब स्पेस एजेंसी जो इसके द्वारा लॉंच करता हुआ देखेंग 49 के बाद अब 5 और शामिल हो गई तो टोटल कितनी होती है 54 तो 5 और तो टोटल अब पूछा जाए कि आदर भूमियों की संख्या कितनी हो गई है भारत में तो ये हो गई है टोटल 54 अच्छा ये आदर भूमि अच्छोर में होती क्या है क्या है आदर भूमि तो ये जल और थल के बीच का एक दलदला शेत्र है जो कि जैव विविद्टा यहने की बाइडाइवर्सिटी के पॉइंट ओफ यू से इंपॉर्टन रोल प्ले करता है 1971 में इरान का एक शहर था रामसर यहां एक कन्वेंशन हुआ था जिसे आप रामसर कन्वेंशन के नाम से जानते हैं यहां इस बात पर सहमती बनी हुई थी कि जितने भी आद्र भूमिया है जो कि जैव विविद्टा की दृष्टी से इंपॉर्टन रोल प्ले करती है इन्हें सनरक्षित किया जाएगा तो अभी आप लोगों ने जो 49 रामसर इस्थर याद रखे थे 48 मैंने याद करवाया था कौन सा था 48 खिजा दिया जो कि कहां का था गुजरात का था और 49 था उत्तरपदेश का कौन सा था बखीरा वाइल लाइफ सेंचुरी ठीक है अभी जिन पांच स्थानों को शामिल किया गया है रामसर इस्थल के लिस्ट में ये पांच स्थल मैं आप लोगों को बता देती थोड़ा सा पैन हैंग करने लग गया भी हाँ फैन की आवाज आ रही होगी अप आप लोगों को आज ही सारी शीजे होनी है तब्यद भी सही नहीं थी जैसे तैसे कंटेंट प्रेपर करने की कोशिश की ज्यादा पांच नहीं जैग में से रही कनेक्ट कर रही हूँ चलिए कनेक्ट हो गया तो यह पांच नहीं जो आद्रभूमी शामिल की गई है यह मैं आप लगों को औरेली बता देती हूँ जब पीडिएफ शेयर करूंगी ना तब यहां मैं लिख भी दूंगी आप लगों के लिए तो पहला जो है यह कौन सा है पिछ वरम मैंगरो यहीं पर लिख देती हूँ अलग से लिखने के ज़रूरत नहीं पड़ेगी तमिल लाडू में है यह पिछ वरम मैंगरो फिर आप क्या देख रहे हैं करी कली पक्षी अभ्यारन्य नीचे में जो है यह कहां इस्तित है करी क पक्षी अभ्यारन्य यह भी तमिल लाडू में है दो यह आपके तमिल लाडू से हो गया फिर पाला आद्र भूमी पाला वेट लेंड से जो आप देख रहे हैं यह मिजोरम में आप पढ़ेंगे इसके बाद यह बात कुरू साख्य सागर की तो यह मध्य प्रदेश में हो जाएगा और एक और बच जा रहा है पल्ली कर नहीं यह कहां है तमिल लाडू में तो यहां से आप लोगों ने क्या देखा इन पांच में से तीन रामसर अस्था लेने की जो आद्र भूमिया है यह तमिल लाडू से सेलेक्ट की गई है एक मध्य प्रदेश और एक मिजोरम से यहां से आप लोगों को important यह याद रख लेना है कि भारत का ऐसा पहरा कौन से इस्थल था जिसे रामसर लश्ट में add किया गया था तो यह था चिलका लेक 181 में से शामिल किया था चिलका लेक है कहां तो यह ओडिशा में हो जाएगा भारत में सबसे खारे पानी की लेक यही हो जाएगी यही है और सबसे मीठे पानी की तो बूलर लेकर जब मो कश्मीर में आप लोगों को मालूम है देखे यह दि आप लोग एक महीने से भी मेरी क्लास ले रहे हैं बसे कुछ पुराने श्टुटन तो कप से एड़े लेकिन जो एक महीने से ले रहे हैं उन्हें भी यह चीज मालूम होगी कि अभी तो कोई जनगड़ना है जो कि चिलका लेक में शुरू हुई है याद नहीं आ रहा हो तो चलो बता भी देती हूं बस रिलेट करना मेरा परपस था अभी कोई जो कि दुनिया में आसी पहली है इसी चिलका लेक से शुरू की गई है अगला प्रशन है किस नेशनल पार्क को इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है तो ओरंगा नेशनल पार्क जो कि कहा इस्थित है असंब में इस्थित है इसे अभी हाली में इंट अपना कॉंट्रिबूशन दिया है इसके लिए इस नेशनल पार्क को सम्मानित किया गया है अलाकि टाइगर रेजर प्रोजेक्टर टाइगर के तहती से शामिल भी किया गया है और नेशनल पार्क के बारे में बात करूं तो असंब का सबसे पूरा ना वाइल लाइफ लेंगे किसे औरंगा नेशनल पार्क को सिंगलीला नेशनल पार्क कहां इस्थित है तो यह पश्विम मंगाल में इस्थित है अभी क्यों चर्चे में आया था क्योंकि यहां भी हाली के दिनों में 20 लाल पांडा छोड़े जाने है ठीक है जो कि संकट ग्रस्त है कान्हा ने 273 से सबसे पहले इसी नैशनल पार्क से इसके शुरुवात की गए थी अगला प्रशन हाली में किस बोर्ड ने किस क्रिकेट बोर्ड ने भारती अंपायरों के लिए एक नई कैटेगरी ए प्लस की पेशकुष की है अभी आप लोगों को याद होगा कुछ दिन पहले में आप लोगों को बताया था कि जो न्यूजिलेंड का क्रिकेट बोर्ड है इसने घरेलू और अंतराश्ट्री क्रिकेट गरेलू और अंतराश्ट्री दोनों ही मैचों में पुरुष और महिला दोनों को समान वेतन देने की गोशना की थी यह मैंने बताया था लेकिन रिसेंटली जो भारत का क्रिकेट बोर्ड है, BCCI, इसने गोशना, मतलब अभी ये लेकर किया गिया है, अमपाइरों के लिए खास तोर पर A-plus के टेगरी, जिसमें कि देश के के 49 वे क्रम के जो अध्यक्ष सौरब गांगुडी है, और सेक्रेटरी हो जाएंगे जैशाज की, अमेशाजी के बेटे हैं, अगला प्रशन है, भारत का पहला सर्व महिला सहकारी बैंक कहां इस्थापित किया जाएगा, सर्व महिला सहकारी कहने का क्या मतलब है, कहने का इसी के तरज पर राजस्थान में महिला निधी की स्थापना है, तो यह समय पर लोन की सुविधा प्रोवाइड कराएगा, महिलाओं को शुशक्त बिनाने का कारी करेगा, यह जो सहकारी बैंक है, पूरी तरह से महिलाओं द्वारा संचालित किया जाना है, ठीक है, और रा जो कि एरिया वाइस भारत का सबसे बड़ा राज्य हो जाएका इसकी जो राज्यधानी है यह हो जाएगी जैपुर जैपुर में भारत का पहला अंगदान इसमा रखेने की औरगन डोनर मेंमोरियल यह स्थापित किया गया है यहां के इंपोर्टन नैशनल पर्क मैंने आप वो को याद करा रखे हैं जिसकि सारिसका केवला देवरंधंबॉर एक प्रमुक यहां की जो सबसे बड़ी स्वास थी उजना चिरन जीवी स्वास थी उजना साथ ही राजस्थान में कहा तो राजस्थान के जैसल मेर में ठीक है यह जो राजस्ट्री ध्वज था यहां देख पा रहे हो तो यह जो राजस्ट्री ध्वज था मैं आपको बता दूँ कि यह 1414 किलोग्राम वजनी था 225 फिट यह लंबा था और 150 फिट चौड़ा था इसके अलावा आप क्या रिलेट कर सकते हो आप यह रिलेट कर सकते हो जो 4-5 दिन पहरे में आप लोगों को बताया है कि AI यानि कि Artificial Intelligence Based भारत की जो पहली लोक अदालत सेवा है राजस्थान में ही इसके शुरुआत की गई ह राजस्थान जो की बायो फ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्जी भी हो जाएगा बहिलाओं से रिलेटेड आप यह ऑप्शन पो रिलेट कर सकते हो कि तेलंगाना की जो राजधानी है है एदराबाद यहां अभी जो अंतरास्ट्री महिला दिवस मन रिलेट करोगे गुजरास से आप यह रिलेट कर सकते हो कि बाली का पंचायत इस्थापित करने वाला जो भारत का पहला राज्य है यह भी हाली में गुजरात बना है और हरियाना हरियाना से आप यह रिलेट कर सकते हो भारत का पहला ग्रेन एटियम और जो पहला हैलिपोर् अगला प्रशना अमर शही चंद्र सेखर आजाद की भव्य प्रतीमा कहां इस्थापित की जाएगी देखी चंद्र सेखर आजाद का जो निधन हुआ था यानि कि खुद को ही इनों ने गोली मारी थी 23 जुलाई 1906 में जो अल्फरेट पार्क था उत्तर प्रदेश का अल्फर प्राज सिंग्च चोहान इनके दुआरा इसकी घोशना की गई है क्योंकि इनका जो जन्म है यह भाबरा नामा ग्राम में हुआ था च्योंकि मध्य प्रदेश में इस्थित हैं काफी कम उम्र में यह कुर्बानी दे दी थी इन्होंने देश के लिए तो इन्हीं के सम्मान म इनके लिए प्रतिमा इस्थापित की जानी है भोपाल इसे सिटी ओफ लेग कहा जाता है कहां का सिटी ओफ लेग मध्य प्रदेश का वैसे सिटी ओफ लेग के नाम से आप उदैपुर को पढ़ते हैं इसके आलावा इदि आप रिलेट करोगे तो जो मेरा यह वीडियो दे चुक्ता हों कि यह जेलम नधी के किनारे बसा हुआ है इसी जेलम नधी के किनारे बसे श्रीनगर में अभी हाली में गर्व मंत्रे अमस शाज ने स्टेच उ पीस का नावरण किया, स्टेची ओफ पीस श्रीनगर, स्टेची ओ रूप यूनिटी, जोकी सरदार पटेल की प् तैलंग्गाना के हैऑगराबाद में सरदार नहीं, रामानचचारी के प्रतिमा है, स्टेचियो उफ yunity गुजरात में, स्टेच्यो पीस, स्रीनगर में अगला क्रशने है, कौन सा देश 2025 में ICC महिला वंडे वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा तो 2020 का जो मेजबान देश है ये अपना ही देश भारत है अभी हाली में ICC ने 2024 से लेकर के 27 तक के लिए जो महिला वंडे इसके लिए 4 देशों को कर दिया है भारत बांगलादेश इंगलेंड और श्री लंका 2026 में इंगलेंड में आयजित किया जाएगा 2024 में बांगलादेश में 2025 में भारत में और 2027 में श्री लंका में ये आयजित होना है ठीक है तो यह दिवा बात करूं आयसिसी की इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की 1909 में इसके इस्थापना होई दुबाई UAE में हैटक्वाटर हो जाएगा और ग्रेग बार के लिए जो की न्यूजिलेंड से बिलॉंग करते हैं ये हो जाएंगे इसके अध्यक्षिद ICC के दूआरा जो Men's World Cup है ICC Men's World Cup 2023 ये इंडिया होस्ट करेगा जबकि ICC का जो अभी हाली में Women's World Cup संपन हुआ है ये न्यूजिलेंड में संपन हुआ है जिसमें की विनर कौन रही थी? विनर रही थी Australia, Qatar कतर ये FIFA Men's World Cup की मेजबानी कर रहा है इस साल FIFA Men's World Cup 2022 कौन होस्ट कर रहा है कतर इससे जो नेक्ष्ट होगा 2026 में इससे तीन कंट्री मिलके होस्ट करेंगी USA, मैक्सिको और कैनेडा अभी हाली में World Athletics Championship जिसमें की नीरा चोपड़ानी सिल्वर मडल जीता है तो इसका जो आयोजन है ये अमेरिका में किया गया है अंतिम प्रशन है आज का क्योंकि तब्यत खराप की बहुत सबसे चोटी केटू को फतह करने वाले पहले बांगलादेशी कौन बने अभी हाली में जो वसीफा नजरीन है ये केटू की उचाई पर पहुचने वाली पहली बांगलादेशी ब बन गई है और ऐसा करने वाली मतलब कि देखो वसीफा नजरीन ने 2012 में माउंट एवरेश्ट जो की दुनिया की सबसे उची चोटी है नेपाल में से सागर माथा की नाम से जाना जाता है नेपाल पर भी इन्होंने चढ़ाई की थी और फिर हम बात कर रहें केटू की देख मैपिंग पढ़ा लेती है लेकिन बनाना मुझे अच्छे से नहीं आता तो केटू पर इन्होंने चढ़ाई कर ली है वसीफा नजरीन जो की बांगला देश से बिलॉंग करती है वैसे ही जो केटू है इस पर चढ़ाई करने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के वेक्ति है स माइजीरिया से विलॉंग करती है और यह अभी हाली में वर्ल्ड ट्रेड और्गनाइजेशन के अद्धक्ष बनी है वर्ल्ड ट्रेड और्गनाइजेशन की पहली महिला अद्धक्ष और पहली अफ्रीकी भी आप कह सकते हैं सारा किल विलॉंग करती पाकिस्तान से पाकिस लेकिन उमीद करते हूं कि कल भी मैं अच्छी रहूँ वैदर सही रहे और तब्यद भी अच्छी रहूँ ताकि आप लोगों का जो यह कंटीन्यू क्लास लेने का फ्लो बना हुआ है यह तूटेना ठीक है फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ थाइंक्यू सो मच